ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। संत श्री Goswamy Tulsidas जी द्वारा रचित Sri Ramcharitmanas के उत्तरकांड से संबंधित आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। अब प्रभु श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी अपने भाइयों के साथ कहाँ कहाँ जा रहे हैं और क्या-क्या कर रहे हैं आदि विभिन्न प्रसंगों का इसमें तुलसीदास जी वर्णन कर रहे हैं। अब सबसे पहले पद देखेंगे। भ्रातन्ह सहित रामु एक बारा, संग परम प्रिय पवनकुमारा। सुंदर उपबन देखन गए, सब तरु कुसुमित पल्लव नए। जानि समय सनकादिक आए, तेज पुंज गुन सील सुहाए। ब्रह्मानंद सदा लयलीना, देखत बालक बहुकालीना। रूप धरें जनु चारिउ बेदा, समदरसी मुनि बिगत बिभेदा। आसा बसन व्यसन यह तिन्हहीं, रघुपति चरित होई तहँ सुनहि। तहाँ रहे सनकादि भवानी, जहाँ घट संभव मुनिबर ज्ञानी। राम कथा मुनिबर बहु बरनी, ज्ञान जोनि पावक जिमि अरनी। देखी राम मुनि आवत हर्ष दंडवत कीन्ह। स्वागत पूछी पीत पट प्रभु बैठन कह दीन्ह। इसमें प्रभु श्री रामचंद्र जी को मुनियों के प्रति ही नहीं, ज्ञान के प्रति कितनी आस्था है तुलसीदास बता रहे हैं। एक दिन क्या हुआ, भ्रातन्ह सहित रामु एक बारा, संग परम प्रिय पवनकुमारा। सुंदर उपबन देखन गए, सब तरु कुसुमित पल्लव नए। एक बार अपने भाइयों सहित प्रभु श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी पर अपने परम प्रिय हनुमान जी को साथ लेकर सुंदर उपवन देखने गए। खुद राम ही देखने आए तो वन की क्या स्थिति हम बताने की कोई आवश्यकता नहीं। वहाँ के सब वृक्ष फूले हुए और नए नए पत्तों से युक्त थे।
जान समय सनकादिक आए, तेज पुंज गुण सील सुहाए। ब्रह्मानंद सदा लय लीना, देखत बालक बहुकालीना। देखिए इससे और क्या सुअवसर हो सकता है। इस शुभ सुअवसर को जानकर सनकादिक मुनि आए, जो तेज के पुंज, सुंदर गुण और शील से युक्त सदा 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 ब्रह्मानंद में लवलीन रहते हैं। देखने में तो वे बालक लगते हैं, परंतु वे वयोवृद्ध थे। रूप धरें जन चारिव बेदा, समदर्शी मुनि विगत विभेदा। आशा बसन व्यसन यह तिन्हि, रघुपति चरित होई तहाँ सुनही। देखिए कैसे हैं, मानो चारों वेद ही एक बालक का रूप धारण किए हो, लेकिन वे मुनि समदर्शी और वेद रहित हैं, मतलब दिशाएं ही उनके वस्त्र हैं। उनके एक ही व्यसन है कि जहाँ प्रभु श्री सीताराम स्वामी जी की चरित्र कथा होती है वहाँ जाकर उसे अवश्य सुनते हैं। यहाँ इस पद में तुलसीदास जी सत्संग की आवश्यकता और उसकी महिमा, सत्संग करने की आवश्यकता पर जोर देते हुए दास्य भक्ति को प्रकट कर रहे हैं। तहाँ रहे सनकादि भवानी, जह घट संभव मुनिबर ज्ञानी। राम कथा मुनिबर बहु बरनी, ज्ञान जोनि पावक जिमि अरनी। यहाँ देखिए अब शिवजी पार्वती को बता रहे हैं, हे भवानी, हे पार्वती, हे उमा, सनकादि मुनि वहाँ गए थे, वहीं से चले आ रहे थे, जहाँ ज्ञानी मुनि श्रेष्ठ श्री अगस्त्य जी रहते थे। श्रेष्ठ मुनि ने श्री राम जी की बहुत सी कथाएं वर्णन की थी, जो ज्ञान उत्पन्न करने में उसी प्रकार समर्थ हैं जैसे अरणी लकड़ी से अग्नि उत्पन्न होती है। मतलब इसका अर्थ है कि सदा सदा राम कथा सुनने की आवश्यक, सुनना मतलब कथा पुराण जैसे ऐसे कुछ सुनने के लिए नहीं है, इसमें अनेक अंतरंग चीज हैं, और हमारे मोक्ष के लिए योग्य बहुत मोतियां हैं उसमें। उस समुद्र ऐसे राम कथा रूपी सागर में लगातार रहना आवश्यक है। देखि राम मुनि आवत हर्ष दंडवत कीन्ह, स्वागत पूंछ पीत पट प्रभु बैठन कह दीन। देखिए सनकादि मुनियों को आते देखकर, देखिए सृष्टि स्थिति लय कारक प्रभु श्री रामचंद्र जी ने क्या किया, अत्यंत हर्षित होकर दंडवत की और स्वागत पूछकर प्रभु ने उनके बैठने के लिए अपने पीताम्बर बिछा दिया। इससे पता चलता है कि ज्ञान का कितना महत्व है। और इस पद का और एक बार मैं संक्षेप में अर्थ बताना चाहता हूँ। एक बार अपने अनुज सहित प्रभु सीतारा श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी अपने परम प्रिय हनुमान जी के साथ सुंदर उपवन देखने गए। बगीचे के सभी वृक्ष फूले हुए और नए नए पत्तों से सुशोभित थे। उपयुक्त समय जानकर सनकादि मुनि आए, जो तेज की राशि सुंदर गुणशील से संपन्न तथा सदा सदा के लिए ब्रह्मानंद में लवलीन रहते हैं, लेकिन उनको देखने में वे बालक से लगते हैं, तदापि हैं वे वयोवृद्ध हैं। उन्हें देखने से ऐसा लगता है मानो चारों वेद ही साक्षात प्रकट हो गए हैं। वे मुनि समदर्शी और भेदभाव से परे हैं। दिशाएं ही उनके वस्त्र हैं। उनके बस एक ही व्यसन है कि जहाँ जहाँ श्री रघुनाथ जी के चरित्र की कथाएं होती है वहाँ जाकर वे उसे जरूर सुनते हैं। अब देखिए शिवजी पार्वती माँ से बता रहे हैं, हे भवानी, सनकादि मुनि वहीं ठहरे थे जहाँ ज्ञानी मुनि श्रेष्ठ श्री अगस्त्य जी का निवास था। मुनि ने प्रभु श्री रामचंद्र जी की कथा का भांति भांति से वर्णन किया था। मतलब राम कथा कितना भी सुने सुनाए कहाँ अंत होता है। तो अब जो ज्ञान उत्पन्न करने में वैसे ही समर्थ हैं जैसे आरणी लकड़ी से अग्नि उत्पन्न होती है। देखि राम मुनि आवत हर्ष दंडवत कीन्ह, स्वागत पूंछ पीत पट प्रभु बैठन कहूँ दीन। प्रभु श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी ने सनकादि मुनियों को आते देखा, तब उन्होंने अत्यंत प्रसन्न होकर साष्टांग दंडवत प्रणाम किया और कुशल पूछकर उनके बैठने के लिए अपना पीताम्बर बिछा दिया। यही है प्रभु श्री रामचंद्र जी अपने भक्त साधु संतों के प्रति प्रभु के मन में कितना आदर है, इससे पता चलता है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन नारायण। भारत माता की जय।